नमस्कार दोस्तों, Educational Talks में आपका एक बार फिर से स्वागत है। और दोस्तों आज की इस video में हम आपको बताएंगे Indian Navy MR की परीक्षा के लिए करंट अफेयर के बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन। और दोस्तों हर क्वेश्चन के लिए आपको 8 से 10 सेकंड का समय भी दिया गया है। ऐसे ही क्वेश्चन पाने के लिए हमने इस video के डिस्क्रिप्शन में हमारी वेबसाइट का लिंक भी दिया है, तो आप वहां से भी देख सकते हैं। तो चलिए दोस्तों समय को न गवाते हुए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है दोस्तों, राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने सीआरपीएफ शहीद परिवार की मदद के लिए कौन सा मोबाइल ऐप का उद्घाटन किया है? तो इसका सही आंसर होगा सीआरपीएफ वीर शहीद परिवार नामक ऐप का उद्घाटन किया है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, व्हाट्सएप के माध्यम से बैंकिंग शुरू करने वाला विश्व का पहला इस्लामिक बैंक कौन सा बन गया है? तो इसका सही आंसर होगा यह बैंक अमीरात इस्लामिक बैंक है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, हाल ही में ब्रिटेन द्वारा सुरक्षित ऑनलाइन कंटेंट के लिए व्हाइट पेपर जारी किया गया है, इसका क्या नाम रखा गया है? तो इसका सही आंसर होगा इसका नाम ऑनलाइन हार्म्स व्हाइट पेपर रखा गया है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, केरल के पूर्व वित्त मंत्री एम के मणि का हाल ही में निधन हो गया, उनकी उम्र क्या थी? तो इसका सही आंसर होगा उनकी उम्र 86 वर्ष थी। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, विश्व भर में किस दिन अंतर्राष्ट्रीय मानव अंतरिक्ष उड़ान दिवस मनाया जाता है? तो इसका सही आंसर होगा यह दिवस 12 अप्रैल को मनाया जाता है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, इलाहाबाद उच्च न्यायालय के वरिष्ठ न्यायाधीश न्यायमूर्ति विक्रम नाथ को किस राज्य के उच्च न्यायालय के पहले मुख्य न्यायाधीश के रूप में नियुक्त किया गया था? तो इसका सही आंसर होगा आंध्र प्रदेश के राज्य के रूप में किया गया था। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, हाल ही में एनबीसीसी के अध्यक्ष के रूप में किसको नियुक्त किया गया है? तो इसका सही आंसर होगा शिवदास को नियुक्त किया गया है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, दूरसंचार विभाग ने किसके साथ टाटा टेलीसर्विसेज के विलय के लिए मंजूरी दी है? तो इसका सही आंसर होगा भारती एयरटेल के विलय के लिए मंजूरी दी है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, निम्न में से किसने ब्लैक होल की पहली छवि बनाई है?
तो इसका सही आंसर होगा निम्न में से इवेंट ओरिजन टेलीस्कोप ने ब्लैक होल की पहली छवि बनाई है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, एशियाई एथलेटिक एसोसिएशन का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो इसका सही आंसर होगा इसका मुख्यालय सिंगापुर में स्थित है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, निम्नलिखित में से किस भारत के प्रमुख कार्यक्रम को ग्लोबल वाटर समिट में agency public water agency of the year पुरस्कार से सम्मानित किया गया? तो इसका सही आंसर होगा नमामि गंगा योजना को सम्मानित किया गया। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, संयुक्त राष्ट्र जनसंख्या कोष रिपोर्ट के अनुसार 2010 और 2019 के बीच भारत की जनसंख्या में कितने प्रतिशत की औसत वार्षिक दर से वृद्धि हुई है? तो इसका सही आंसर होगा 1.2 प्रतिशत की वृद्धि हुई है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, किसे Wisden leading women cricketer of the year के रूप में नामित किया है? तो इसका सही आंसर होगा स्मृति मंधाना को नामित किया गया है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, संयुक्त अरब अमीरात के बाद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किस देश को अपने देश का सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार Order of Saint Andrew the Apostle दिया है? तो इसका सही आंसर होगा यह रूस देश को दिया है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, हाल ही में वैज्ञानिकों द्वारा किस देश में आदि मानव की नई प्रजाति के जीवाश्म खोजे गए हैं? तो इसका सही आंसर होगा ये फिलीपींस देश में खोजे गए हैं। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, भारत और किस देश के बीच बारहवां संयुक्त सैन्य अभ्यास बोल्ड कुरुक्षेत्र 2019 11 अप्रैल को संपन्न हुआ था? तो इसका सही आंसर होगा यह सिंगापुर देश के बीच में हुआ था। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, गूगल ने किस नए क्लाउड प्लेटफॉर्म को लॉन्च किया है? तो इसका सही आंसर होगा गूगल ने एंथोस को लॉन्च किया है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, उमर अल बशीर किस देश के राष्ट्रपति हैं जहां सेना ने उन्हें पद से बर्खास्त कर दिया और हिरासत में ले लिया? तो इसका सही आंसर होगा ये निम्न में से सूडान देश के राष्ट्रपति हैं। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, आईपीएल इतिहास में 100 मैच जीतने वाले पहले कप्तान कौन बने हैं?
तो इसका सही आंसर होगा आईपीएल के इतिहास में 100 मैच जीतने वाले पहले कप्तान महेंद्र सिंह धोनी बने हैं। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, फोर्ब्स वर्ल्ड के सर्वश्रेष्ठ बैंक सर्वेक्षण के अनुसार किस बैंक को भारत में ग्राहकों द्वारा नंबर एक बैंक के रूप में चुना गया था? तो इसका सही आंसर होगा एचडीएफसी बैंक को चुना गया था। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, हाल ही में इजराइल के प्रधानमंत्री के रूप में पुनः किसे चयनित किया गया है? तो इसका सही आंसर होगा निम्न में से बेंजामिन नेतन्याहू को चुना गया है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, किस देश की स्पेस एक्स कंपनी ने फाल्कन हेवी रॉकेट की मदद से पहला वाणिज्यिक प्रक्षेपण कर उपग्रह को सफलतापूर्वक स्थापित किया है? तो इसका सही आंसर होगा निम्न में से अमेरिका देश की कंपनी ने किया है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, हांगकांग स्टॉक मार्केट देश को पीछे छोड़कर विश्व का तीसरा सबसे बड़ा स्टॉक बाजार बन गया है, यह किस देश में है? तो इसका सही आंसर होगा यह जापान देश में है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, चुनाव आयोग ने निम्न में से किस पर बनी बायोपिक की रिलीज पर रोक लगा दी है? तो इसका सही आंसर होगा निम्न में से नरेंद्र मोदी पर बनी बायोपिक की रिलीज रोक लगा दी है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, बोल्ड कुरुक्षेत्र युद्ध अभ्यास भारत और किस देश के बीच शुरू हुआ था? तो दोस्तों ये क्वेश्चन दोबारा रिपीट हुआ है, भारत और सिंगापुर के बीच हुआ था। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, ईरानी सेना के रिवॉल्यूशनरी गार्ड को किस देश ने आतंकी संगठन घोषित किया है? तो इसका सही आंसर होगा निम्न में से अमेरिका देश ने आतंकी संगठन घोषित किया है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, विश्व बैंक की रिपोर्ट के अनुसार कौन सा देश 2018 में फिर से दुनिया का सबसे ज्यादा कमाई करने वाला देश बन गया है? तो इसका सही आंसर होगा निम्न में से भारत देश दुनिया का सबसे ज्यादा कमाई करने वाला देश बन गया है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, 10 अप्रैल को कौन सा दिवस मनाया जाता है? तो इसका सही आंसर होगा 10 अप्रैल को जल संसाधन दिवस मनाया जाता है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, हाल ही में गूगल ने अपनी पहली ड्रोन डिलीवरी सेवा कहां से शुरू की है?
तो इसका सही आंसर होगा यह पहली सेवा ऑस्ट्रेलिया से शुरू की है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, हाल ही में भारत में आईएसओ प्रमाणन प्राप्त करने वाला पहला रेलवे स्टेशन कौन सा था? तो इसका सही आंसर होगा यह गुवाहाटी रेलवे स्टेशन था। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, हाल ही में भारत की पुरुष हॉकी टीम के मुख्य कोच के रूप में किसे नामित किया गया है? तो इसका सही आंसर होगा ग्राहम रीड को नामित किया गया है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, राष्ट्रीय सुरक्षित मातृ दिवस हर साल को कब मनाया जाता है? तो इसका सही आंसर होगा यह हर साल 11 अप्रैल को मनाया जाता है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, अप्रैल 2019 में किस बैंक ने 10 लाख अंक तक 30 लाख रुपए तक के होम लोन की फिर से कीमत तय की है? तो इसका सही आंसर होगा यह एसबीआई बैंक ने, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया ने किया है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, इसरो द्वारा 12 जनवरी 2019 को महत्वाकांक्षी गगनयान मिशन के लिए मानव अंतरिक्ष उड़ान केंद्र बनाने की घोषणा की है। इसका पहला निदेशक किसे बनाया गया है? तो इसका सही आंसर होगा यह पहला निदेशक एस उन्नीकृष्णन नायर को बनाया गया है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, दुनिया का सबसे बड़ा हवाई अड्डा कहाँ बन रहा है? तो इसका सही आंसर होगा दुनिया का सबसे बड़ा हवाई अड्डा इस्तांबुल में बन रहा है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, नोबेल पुरस्कार विजेता सिडनी ब्रेनर जो हाल ही में निधन हो गया वह किस देश से था? तो इसका सही आंसर होगा वह दक्षिण अफ्रीका देश से था। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, हाल ही में विधायक जगन प्रसाद गर्ग का हार्ट अटैक से कितने वर्ष की आयु में निधन हो गया? तो इसका सही आंसर होगा पैंसठ साल की उम्र में निधन हो गया। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, निम्नलिखित में से किसे अंतर्राष्ट्रीय चैम्बर ऑफ कॉमर्स के नए अध्यक्ष के रूप में चुना गया है जो भारत से हैं?
तो इसका सही आंसर होगा विक्रमजीत सिंह सान्य को बनाया गया है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, निम्न में से कौन सा एक 24 घंटे 7 दिन एक सप्ताह अल्ट्रा लो एम इमिशन जोन को लागू करने वाला दुनिया का पहला शहर है जिसके अंदर वाहनों को सख्त उत्सर्जन मानकों को पूरा करना होगा या शुल्क का सामना करना होगा? तो इसका सही आंसर होगा निम्न में से वह लंदन है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, हाल ही में बानवे वर्षीय सिडनी ब्रेनर का बानवे वर्ष की आयु में निधन हो गया, उन्हें किस क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार दिया गया था? तो इसका सही आंसर होगा उनको थेरेपी क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार दिया गया था। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, निम्नलिखित में से किस खिलाड़ी ने 3.4 ओवर में 12 रन देकर आईपीएल में 12 विकेट लेकर एक नया इतिहास रचा है? तो इसका सही आंसर होगा यह है जोसेफ अल्जारी खिलाड़ी ने इतिहास रचा है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, विश्व स्वास्थ्य दिवस निम्नलिखित में से किस दिन मनाया जाता है? तो इसका सही आंसर होगा यह 7 अप्रैल को मनाया जाता है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, हाल ही में शुरू किया गया अफ्रीकी शेर 2019 किन देशों के बीच एक सैन्य अभ्यास है? तो इसका सही आंसर होगा यह मोरक्को और अमेरिका देश के बीच एक सैन्य अभ्यास है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, हाल ही में प्रकाशित पुस्तक the Indian textile search book किसके द्वारा लिखी गई है? तो इसका सही आंसर होगा यह बुक गणेश पांचाल के द्वारा लिखी गई है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, निम्नलिखित में से किसे बॉम्बे उच्च न्यायालय के नए मुख्य न्यायाधीश के रूप में चुना गया है? तो इसका सही आंसर होगा नए मुख्य न्यायाधीश के रूप में जस्टिस प्रदीप नंद्राजोग को चुना गया है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, विश्व होम्योपैथिक दिवस किस दिन मनाया जाता है? तो इसका सही आंसर होगा यह 10 अप्रैल को मनाया जाता है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, देश का पहला हीरा संग्रहालय छतरपुर जिले में स्थापित किया गया है, यह किस राज्य में स्थित है? तो इसका सही आंसर होगा यह छतरपुर जिला मध्य प्रदेश राज्य में स्थित है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, फीफा कार्यकारी परिषद के सदस्य के रूप में चुने जाने वाले पहले भारतीय कौन हैं?
तो इसका सही आंसर होगा यह पहले भारतीय प्रफुल्ल पटेल हैं। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, हाल ही में सीआईआई के नए प्रमुख कौन बने हैं? तो इसका सही आंसर होगा इसके प्रमुख विक्रम किर्लोस्कर बने हैं। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, वित्त वर्ष 2018-19 में किस फूड डिलीवरी कंपनी को 29.4 करोड़ डॉलर का घाटा हुआ है? तो इसका सही आंसर होगा यह घाटा जोमेटो कंपनी को हुआ है। तो चलिए दोस्तों, आज की इस video में बस इतना ही। अगर आपको हमारी यह वीडियो पसंद आई हो तो लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलिए। सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन का बटन ज़रूर दबाइए ताकि आगे हमारी आने वाली वीडियो आपको इसी तरह समय समय पर आसानी से मिलती रहे। और दोस्तों, इस video में आपके कितने क्वेश्चन सही हैं वो वीडियो के कमेंट बॉक्स में लिख के ज़रूर बताइए। ऐसे ही क्वेश्चन पाने के लिए हमने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हमारी वेबसाइट का लिंक भी दिया है, तो आप वहां से भी देख सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, आगे मिलते हैं नई वीडियो के साथ। धन्यवाद।